हेलो फ्रेंड्स गुड इवनिंग आवाज़ आ रही बेटा सबको?
Yes sir.
चलिए स्टार्ट करते हैं। सेकेंड चैप्टर हम लोग देख रहे थे। आज की लाइव क्लास रखी है कोई कारण से। सबसे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। Important topics in the sense बेटा कि सबसे पहले तो हाँ एक सवाल। आप लोगों ने अभी तक के सारे वीडियोस देख लिए हैं ना? सबसे बड़ा सवाल हो।
Yes sir.
हाँ बस फिर ठीक। अगर वीडियो नहीं देखे तो फिर आज का लेक्चर कुछ समझेगा नहीं। और अगर वीडियो देखे तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं। वैसे लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है, मैं वापस यूट्यूब पे अपलोड करके ग्रुप पे डालूँगा, आप फिर से देखना चाहो तो देख सकते हो। नोट्स के अंदर कुछ कुछ एडिशन किए एडिशन इन द सेंस जो इस बार के मॉड्यूल में आए हैं, आपके नोट्स में इनकॉर्पोरेटेड अभी जो मैं आज आपको पढ़ाने जा रहा हूँ, ये टॉपिक वो वीडियो में कवर नहीं था। मतलब जो दो तीन छोटे छोटे टॉपिक है जो वीडियो में कवर नहीं था और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो मैं खुद पढ़ाना चाहता हूँ, इस वजह से मैंने वो चूज़ किया। ठीक है? तो आप देखोगे कि हम सेकेंड चैप्टर का फ़र्स्ट यूनिट तो बेटा बहुत आसान था, वो तो हो चुका है। सेकेंड यूनिट जिसका नाम है मार्केट फेलियर, इसके अंदर आप लोगों को ये, ये यूनिट आप ऑलरेडी थोड़ा पढ़ चुके हो। इसके अंदर ये सब चीज़ें एक्सटर्नलिटी नाम का एक कंसेप्ट हम पढ़ रहे थे। एक्सटर्नलिटी में प्राइवेट कॉस्ट, सोशल कॉस्ट आप लोगों ने पढ़ा होगा, मतलब जो वीडियो था उसके अंदर सबने देखा होगा। ठीक है? अब यहाँ पे एक ये नई चीज़ है जो आप लोगों को वीडियो के अंदर नहीं थी। दिस इज़ न्यू पोर्शन, ये बिफोर वी लुक वाला बहुत आसान है वैसे तो, ये पढ़ के ही समझ जाता है, लेकिन फिर भी मेरा काम है एक बार आपको पढ़ा देता हूँ ये वाली चीज। और दूसरी चीज, ये impact of externality on market failure ये पढ़े थे विदाउट गवर्नमेंट वाला। उसके बाद पब्लिक गुड्स के बारे में भी आप पढ़ चुके हो, प्राइवेट और ये सब आप लोग देख चुके हो, ये पूरा यूनिट आप देख चुके हो। और इस पूरी यूनिट में एक चीज बचती है जिसका नाम है ट्रेजेडी ऑफ कॉमन्स। ये वाली चीज भी आपके वीडियो में नहीं थी। बराबर है क्या मैं सही बोल रहा हूँ? आपका ध्यान गया इस चीज पे?
Yes sir.
ये दो चीजें इस यूनिट में नहीं पढ़ाई गई है, तो ये मैं अभी आप लोगों को पढ़ा देता हूँ। ठीक है बेटा, चलिए। तो आप लोगों को एक्सटर्नलिटी हम पढ़ रहे थे, हम कुछ कुछ टर्म्स पे गए थे। क्या टर्म्स थे? हमने प्राइवेट कॉस्ट देखा था, बराबर है ना? हमने देखा था प्राइवेट कॉस्ट, हमने देखा था सोशल कॉस्ट, है ना? देखा था ना? सोशल कॉस्ट भी हमने देखा था। What is private cost? Private cost यानी जनरली प्राइवेट वालों को जो लगती है, ठीक है, सिंपल बेसिक भाषा में। और सोशल कॉस्ट यानी जो सोसाइटी को लगती है। और मैंने आपको बोला था प्राइवेट कॉस्ट में अगर आप एक्सटर्नलिटी ऐड कर दोगे तो वो बन जाएगा सोशल कॉस्ट। हाँ कि ना? अरे हाँ ना, ध्यान नहीं है।
अरे बोलो ना, कुछ तो बोलो। देखो शक्ल आप दिखाते नहीं, कुछ बोलते नहीं, बोल बिना बोले कैसे?
Yes, sir.
थोड़ा बहुत बोलते रहो, है ना? या फिर कहीं नहीं समझे तो मेरे को रोक देना, ठीक है? बस ऐसी नौबत नहीं आएगी। तो मैं कह रहा था private cost plus externality is equal to social cost, बराबर है, ये अपन ने देखा। अब मैं थोड़ा सा इसमें और आगे जाऊंगा, हालांकि ये चीज आप पढ़ चुके हो, लेकिन यहाँ पे एक, एक छोटी सी चीज थी, क्लियर टर्म्स, तो कुछ टर्म्स क्लियर कर रहे थे। इंस्टीट्यूट ने तो मॉड्यूल में ये अभी डाला है, लेकिन मैंने जो वीडियो आपको दिए हैं उसके अंदर ये टर्म्स मैं ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूँ, ठीक है ना? लेकिन फिर भी एक बार हम देख लेते हैं। यहाँ वर्ड आता है मार्जिनल। बेटा मार्जिनल वर्ड का मतलब आप ऑलरेडी जानते हो। मार्जिनल मतलब कितना एडिशनल, ये आपने इलेवेंथ ट्वेल्थ कभी तो पढ़ा होगा। जैसे मान लो आपने law of diminishing marginal utility पढ़ा होगा। एक यूनिट अगर हम कोई चीज का लेते हैं और मान लो हमको सौ की यूटिलिटी मिलती है, दूसरा यूनिट अगर हम उसका कंज्यूम करते हैं और मुझे नब्बे की यूटिलिटी मिलती है, तो मुझे मेरी टोटल यूटिलिटी हो जाएगी फर्स्ट इसमें सौ, सेकंड इसमें वन नाइनटी। तो मैं बोलूं बेटा सर सेकंड यूनिट कंज्यूम करने की मार्जिनल यूटिलिटी कितनी मिली, या रादर मैं कहूं सेकंड यूनिट कंज्यूम करने की आपको एडिशनल यूटिलिटी कितनी मिली, तो आपका जवाब होगा सर नाइनटी मिली, है ना? अरे हाँ ना, वन नाइनटी
हाँ sir.
Yes, sir.
minus बराबर है, तो एडिशनल कितना मिला नाइनटी। मार्जिनल वर्ड का मतलब होता है पहले कितना था अब कितना है, दोनों का डिफरेंस सिंपल भाषा में। Additional utility which you derive from consuming another unit of a commodity. वैसे ही यहाँ पे marginal private benefit, marginal social benefit, marginal private cost, marginal social cost, ये वर्ड सारे क्लियर होंगे। मार्जिनल यानी मैं कौन सी बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स, कम ऑन, मैं एडिशनल यूनिट की बात कर रहा हूँ। समझ में आई क्या आपको बात समझ आ रही क्या मैं क्या कह रहा हूँ? मैं एडिशनल की बात कर रहा हूँ,
हाँ सर।
Yes.
बराबर है, ठीक है। अब मुझे एक कुछ चार टर्म्स में लिखता हूँ यहाँ पे, देखो आपको समझता है क्या, लिखता हूँ, लिखने में क्या जाता है, है ना। Marginal private cost, marginal social cost, marginal private benefit, marginal social benefit. नाम से जो समझ में आता वो मैं बेसिक, जैसे समझ लो आपने कभी ये चीज पढ़ी ही नहीं, ऐसा आप सोचो। मार्जिनल प्राइवेट कॉस्ट यानी प्राइवेट यानी प्राइवेट वाले लोग, आपने आपके और मेरे जैसे, इनको कितनी कॉस्ट लगेंगी एडिशनल यूनिट बनाने पे। समझना बात फिर से कहता हूं, इनको कितनी कॉस्ट लगेगी एडिशनल यूनिट बनाने पे, तो सोशल कॉस्ट क्या हुआ? सोसाइटी को कितनी कॉस्ट लगेगी उस प्राइवेट वाले के एडिशनल यूनिट बनाने से। देखो मेरी बात समझी क्या?
समझी ना? सोसाइटी को कितनी कॉस्ट पड़ेगी Private को कितनी कॉस्ट लग रही है?
Yes sir.
और सोसाइटी की कॉस्ट है ना प्राइवेट प्लस एक्सटर्नलिटी कर दी सोसाइटी की कॉस्ट आ गई। बराबर है? चलिए। मार्जिनल प्राइवेट बेनिफिट मुझे क्या बेनिफिट मिलेगा एडिशनल यूनिट बनाने से? सोसाइटी को क्या बेनिफिट मिलेगा एडिशनल यूनिट बनाने से? समझ में आ गया बात?
हाँ सर।
बहुत बढ़िया। चलिए, अब अभी मैं फ़िलहाल ये टर्म्स मिटा देता हूँ, ठीक है ना? अभी हम इसके ऊपर थोड़ा और डिटेल वैसे थोड़ा थोड़ा तो आप पढ़ चुके हुए लेकिन आज और इसके अंदर डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। Before in look into effect of externality we should clear about the following terms कुछ टर्म्स है। यहाँ पे जो मैंने अभी बड़बड़ किया, वो यहाँ छाप के दिया हुआ ठीक है? एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ़ व्यू से कोई रेलेवेंस नहीं है इसका, समझ लेना, ये कुछ भी नहीं आएगा। लेकिन हाँ इसमें एक क्वेश्चन है ट्रेजेडी ऑफ़ कॉमन्स जो एक अभी और टॉपिक आप पढ़ाऊँगा, वो हंड्रेड परसेंट एग्ज़ाम में आएगा, लिख कर लेना। चांस है, पूरे पूरे चांस है उसके एग्ज़ाम में आने के, ठीक है ना? तो इजीलिए उसको अच्छे से करेंगे। चलो पहले ये देख लेते हैं। We need to be clear about foreign terms. एक एक मार्जिनल प्राइवेट कॉस्ट क्या होता है? Change in producer total cost brought into by production of additional additional unit बनाने से मेरे कॉस्ट में कितना चेंज आया, बराबर है? मार्जिनल एक्सटर्नल कॉस्ट अब एक चीज़ समझ लो, ये मार्जिनल एक्सटर्नल कॉस्ट ये change in cost to parties other than producer यानी आपको ये बताऊँ, ये एक तरह से एक्सटर्नलिटी है। क्या ये एक्सटर्नलिटी एडिशनल कॉस्ट कितनी पड़ रही? मैंने एक यूनिट इलेक्ट्रिसिटी बनाया, मुझे तो चार रुपए पड़े, लेकिन मेरे एक यूनिट ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी बनाने से सोसाइटी को एक यूनिट का जितना धुआँ निकलता है पोल्यूशन होता है, वो सहन करना पड़ा। तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम एक्सटर्नलिटी तो कहते हैं, और क्या कहते हैं? बराबर है ना? तो मुझे कॉस्ट आई चार रुपया, और मान लो एक रुपए जितना धुआँ सहन करना पड़ा एक्सटर्नल लोगों को तो टोटल सोसाइटी को कितना नुकसान हुआ इसका? तो ये हुआ सर चार प्लस एक यानी पाँच, यानी M P C plus M E C यहाँ पे एमपीसी तो आप समझ गए हो M E C is nothing but externality बोलो, बात समझ में आई क्या?
Yes sir.
Yes sir.
आगे चलने की कोशिश करते हैं, ध्यान देना। अब बेनिफिट की भी बात कर लेते हैं। मार्जिनल प्राइवेट बेनिफिट यानी marginal willingness to pay represented by demand का प्राइवेट वाले का बेनिफिट है। सेकेंड मार्जिनल एक्सटर्नल बेनिफिट यानी एक्सटर्नल सोसाइटी को कितना फ़ायदा होगा आपके ये काम करने से। और तीसरा, और मार्जिनल सोशल बेनिफिट मतलब टोटल बेनिफिट यानी again marginal private benefit plus marginal external benefit और ये हो गया मार्जिनल सोशल बेनिफिट। अब मैं एक सवाल आपसे पूछ लेता हूँ, अगर आपने सही जवाब दिया तो सब ठीक है, मुझे बताओ ये एक्सटर्नलिटी कौन सी है और ये एक्सटर्नलिटी कौन सी है?
बेनिफिट वाली पॉजिटिव कॉस्ट वाली नेगेटिव।
बहुत बढ़िया, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, है ना बेटा? बोलो, सही बोल रहा नहीं बोल रहा? अगर सोसाइटी पे बेनिफिट इंपोज हो रहा है तो वो पॉजिटिव एक्सटर्नलिटी है, और बेनिफिट नहीं हो रहा है, कॉस्ट लग रही है, तो it is negative externality. Simple है।
हाँ सर।
बहुत बढ़िया, आगे चलता है। और मान लो एक्सटर्नलिटी नाम की चीज ही नहीं है तो, तो क्या होगा सर? ये है नहीं, ये है नहीं, तो सिंपल ये होगा, नहीं होगा, ये होगा और ये होगा, है ना? Marginal private cost will be equal to marginal social cost and marginal private benefit will be equal to marginal social benefit. बोलो हाँ कि ना?
Yes sir.
Sir ये तो समझे जैसी बात है। यानी इक्विलिब्रियम, कभी भी ध्यान रखना, इक्विलिब्रियम कहाँ आता है? इक्विलिब्रियम जी, डिमांड सप्लाई कर्व याद करो, यहाँ वर्ड लिखे कई जगह डिमांड सप्लाई, मैंने बोला नहीं, लेकिन करेक्ट नहीं है यहाँ पे डिमांड सप्लाई बोलना, इंस्टीट्यूट ने लिख तो दिया है लेकिन करेक्ट बात नहीं है। लेकिन क्या करे जी, आप ट्वेल्थ से यही पढ़ते आ रहे हो, एक ऐसा कर्व रहता है, एक रहता डिमांड और एक रहता सप्लाई। क्यों मैं सही बोल रहा हूँ ना? ऐसा ही रहता है और क्या रहता है? तो एक लाइन को आप हमेशा सप्लाई कर्व समझते, एक को डिमांड कर्व समझते, और इसके इंटरसेक्शन पॉइंट को आप क्या बोलते, बोलना जरा सर, हम इसको इक्विलिब्रियम बोलते। क्या बोलते हैं?
Equilibrium.
बराबर। तो मैं कहता हूँ जब ओ नो, एक मिनट, एक मिनट, हाँ, तो मैं आपसे कहता हूँ अगर इक्विलिब्रियम आया तो मार्जिनल प्राइवेट कॉस्ट और मार्जिनल प्राइवेट बेनिफिट इक्वल होगा कि नहीं होगा? और वैसे ही मार्जिनल सोशल कॉस्ट और मार्जिनल सोशल बेनिफिट इक्वल होगा, हाँ कि ना? common Sense, एक को डिमांड कर्व से रिप्रेजेंट किया है बेनिफिट को, और कॉस्ट को सप्लाई कर्व से रिप्रेजेंट किया है, तो इक्विलिब्रियम तो तभी आएगा ना जब डिमांड इक्वल टू सप्लाई होती है।
Yes sir.
वैसे ही marginal private benefit, uh, private cost is equal to marginal private benefit equilibrium, marginal social cost is equal to marginal social benefit equilibrium. लेकिन मेरे एक बात का जवाब दो, अगर एक्सटर्नलिटी प्रेजेंट है, पॉजिटिव या नेगेटिव वो बात नहीं है, अगर प्रेजेंट है तो क्या ये दोनों कभी इक्वल हो सकते हैं? ना सर, सवाल चांस ही नहीं है।
No sir.
एटलीस्ट इवन एक्स्ट्रा एक लाख रुपए की लाइन लिख लो, यहाँ पे लिख लो या नहीं मार्क कर लो, अगर एक्सटर्नलिटी है तो ये दोनों कभी भी इक्वल नहीं हो सकते। तो अब सवाल ये उठता है, what is socially desirable output? Socially desirable, हाँ सर, सोशली डिजायरेबल तो सोसाइटी वाली बात हो गई, फिर आपने सोसाइटी वाली बात कर दी है ना, प्राइवेट वाली बात तो मैं कर नहीं रहा, मैं कौन सी बात कर रहा? सोशली डिजायरेबल आउटपुट अगर मैंने कहा है तो मैं सोसाइटी वाली बात कर रहा, और सोसाइटी वाली अगर मैं बात कर रहा तो आउटपुट डिजायरेबल कौन सा रहता है हमेशा? सर इक्विलिब्रियम वाला आउटपुट हमेशा डिजायरेबल रहता है, है ना? ये सुनते हुए आ रहे हैं हम लोग, equilibrium best, best combination equilibrium रहता है। तो इक्विलिब्रियम कब आता है? यहाँ पे इक्विलिब्रियम आता है।
देखो मैं सही बोल रहा कि नहीं बोल रहा? तो ये सोशली डिजायरेबल है। बात समझ में आई मेरी?
Yes sir.
ठीक है, चलिए, ये एक टॉपिक अपना कंप्लीट हुआ। बेटा impact of externality on market public goods ये सब आप देख चुके हो। मैं एक चीज़ पढ़ाता हूँ ट्रेजेडी ऑफ़ कॉमन्स ये बेटा एग्ज़ाम में आने के थोड़े चांसेस है न्यूली एडेड है, दो मार्क के लिए क्वेश्चन आ सकता है। इसको इंपॉर्टेंट मार्क करो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क करो। ठीक है? दो मार्क के लिए आएगा, इसके तीन पॉइंट बना के लिख देंगे, हमारा काम हो जाएगा। ठीक है बेटा? ध्यान देंगे।
Yes sir.
ये एक प्रॉब्लम है ट्रेजेडी ऑफ़ कॉमन्स जो है ना दिस इज़ वन प्रॉब्लम बेटा। क्या प्रॉब्लम है? ये प्रॉब्लम ऐसी है कि इसको एक बार कोई तो भी एक नाम का आदमी था। क्या नाम था? गैरेट हार्डिन। क्या नाम है इसका? गैरेट हार्डिन नाम का एक आदमी था। उसने एक आर्टिकल लिखा और वो आर्टिकल में लिखा उसने, ये क्या है मैं आपको बता देता हूँ मतलब बहुत बहुत ज़्यादा सिंपल है, अपने वर्ड में भी लिख सकते हैं, लेकिन ये नाम एग्ज़ाम में लिख देना। अगर ये नाम आपने पहली पहले पॉइंट में लिख दिया तो समझ लेना पूरे मार्क्स मिलेगा, काम खत्म, उसके आगे कुछ भी लिख दो, कुछ भी आने <laughs> थोड़ा टॉपिक से रिलेटेड लिखना, लेकिन ये नाम और इफ़ पॉसिबल 1968 ईयर याद रख लो, ये आपने लिख दिया तो आपका काम हो गया, आप टेंशन फ्री हो जाओ, फिर मतलब पूरे तीन में से तीन या दो में से दो मार्क्स मिल जाएँगे, ठीक है। तो उसने आर्टिकल लिखा ट्रेजेडी ऑफ़ कॉमर्स, उसके बारे में जाना। और ये इकोनॉमिस्ट जो गैरेट हार्डिन है, इसका कहना है कि भैया उसने एक टर्म यूज़ किया, प्रॉब्लम को एक, एक, एक तरह की प्रॉब्लम है उसको डिस्क्राइब करने के लिए एक टर्म यूज़ किया। वो प्रॉब्लम में दो चीज़ें कॉमन थी। क्या था उस प्रॉब्लम में? उस प्रॉब्लम में था कि भैया जब राइवलरस सिचुएशन होंगी और नॉन एक्सक्लूडेबल गुड्स होंगे। आ राइवलरस और नॉन एक्सक्लूडेबल हमने पढ़ा है ये चीज़, है ना? राइवलरस मतलब होता है एक राइवलरस और नॉन राइवलरस दो अलग अलग चीज़ें। याद है क्या बेटा कि भूल गए हैं? याद होगा I hope याद है।
Yes sir याद है।
अब मुझे बताओ कौन से डब्बे में बैठ रहे हैं हम? ए बी सी के डी। चलिए बताइए, अभी तक जो पढ़ा वो पढ़ा उसमें राइवलरस एंड नॉन एक्सक्लूडेबल, कौन सा डब्बा?
बी।
बी नाम का डब्बा, देख लो आप, है ना? बी डब्बे में बैठ रहे हैं। अच्छा, राइवलरस का मतलब एक ने अगर ले लिया तो दूसरे के लिए कम हो जाएगा, और नॉन एक्सक्लूडेबल मतलब किसी को मना नहीं कर सकते लेने से, किसी को एक्सक्लूड नहीं कर सकते आप, है ना? यही है ना, यही पढ़ा था ना बेटा। तो राइवलरस और नॉन एक्सक्लूडेबल यानी बी वाला पार्ट अपना ऐसा होता है, common resources such as fish, stock, forest. अब फॉरेस्ट है एक, उसमें लकड़ी काटने से आप किसी को रोक सकते हैं? नहीं रोक सकते। फिश है पॉन्ड के अंदर, समुद्र में जो भी है, या एक पॉन्ड है, थोड़ा सा तालाब है, उसमें फिश है, कोई आदमी फिश जो चाहे आके निकाल सकता है। लेकिन मुझे बताओ, सवेरे सवेरे कोई मछुआरा सौ मछली लेकर चला गया तो नेक्स्ट मछुआरे के लिए सौ कम हुई कि नहीं हुई? कॉमन सेंस,
Yes sir.
सीधी बात है। राइवलरस का मतलब एक ने लिया तो दूसरे के लिए बेनिफिट कम हो जाए। तो यहाँ जो ट्रेजेडी ऑफ़ कॉमन्स की बात है, समझना बात, सबको देना पड़ेगा, यानी किसी को एक्सक्लूड नहीं कर सकते नॉन एक्सक्लूडेबल लेकिन ज़्यादा बट मतलब जिसको दोगे तो अगले वाले आने वाले पीढ़ी के लिए कम हो जाएगा। समझ रहे कि नहीं? आप देख लो, मैं क्या बोल रहा हूँ।
Yes sir.
कोल कोल यहाँ लिखा एग्जांपल कोल के लिए आप किसी को मना कर सकते हो, जिसको पैसे, जो पैसे देंगे उसको कोल देना पड़ेगा, है ना? ऐसा ही है ना? लेकिन मुझे आप एक बताओ, अगर एक आदमी ने कोल ले लिया तो दूसरे के लिए उतना कम होगा कि नहीं? इसीलिए हम कहते हैं जो हमारे फॉसिल फ्यूल्स है, अगर ये जनरेशन उसको ढंग से यूज़ नहीं करेंगी या ओवर यूज़ करेंगी, समझो बात। अब बोलते हैं ना पेट्रोल बराबर एफिशिएंटली यूज़ करो, coal efficiently use, these are renewable non renewable source of energy. बचपन में पढ़े थे रिन्यूएबल नॉन रिन्यूएबल, अरे हाँ ना, renewable non renewable, तो non renewable source of energy यानी वापस जनरेट नहीं किए जा सकते।
Yes sir.
अगर आप इसको एफिशिएंटली यूज़ नहीं करोगे तो आने वाली जनरेशन के लिए नहीं बचेगा। बोलो मेरी बात बराबर है ना? हाँ मेरी बात बराबर।
Yes.
इसका मतलब ये होता है कि ये एक ट्रेजेडी है। कौन सी ट्रेजेडी? कॉमन्स। कॉमन मतलब अगर आप कॉमन मैन इसको एफिशिएंटली यूज नहीं करे तो आगे जाके ट्रेजेडी हो सकती है, क्योंकि आप किसी को यूज करने से मना तो नहीं कर सकते ना भाई। सबका सबका साथ सबका विकास वाली बात है यहाँ पे। आपको सबको यूज करने देना भी है और किसी को मना भी नहीं कर सकते। तो यहाँ प्रॉब्लम है कि अगर सबको दे दिया मतलब उसमें अच्छे लोग, बुरे लोग, पढ़े लिखे लोग, अकलमंद लोग, अनपढ़ लोग, बेवकूफ लोग, हर तरह के लोग। देखिए दुनिया में भिन्न भिन्न प्रकार के प्राणी पाए जाते हैं, आपको तो ये पता है। किसी को पानी वेस्ट करना अच्छा लगता है, किसी को नहीं लगता है। अब मैं एक बकेट पानी से नहा लेता हूँ, कोई दस बकेट से भी नहाता है। होगा आप में से भी कोई नहीं, नहाते रहो, पानी आन दो, मजा आ रहा है। होता है ना? नहीं होता है, ऐसा होता है। तो अब मना कर सकते हैं कि तेरे को पानी नहीं देंगे, तेरे को पानी देंगे, ऐसा। किसी के घर में नल खुला रह जाता है, हो सकता है आपके पड़ोस में रहता हो नल खुला है, टाका ऊपर जो वाटर टैंक है वो भर जाता है और पानी बहते रहता है। ऐसा देखा होगा आपने? नहीं देखा होगा, देखा होगा, लेकिन मना कर सकते क्या उसको?
Yes sir.
नहीं कर सकते, सबको देना।
No sir.
लेकिन पानी कम होगा कि नहीं होगा उसके वेस्ट करने से? होगा सर, डेफिनेटली होगा। तो ये एक ट्रेजेडी ऑफ कॉमन है। ये जमीन कॉमन है, यहाँ सब कॉमन लोग रहते हैं, और ये कॉमन की एक ट्रेजेडी है कि अगर सबको आप दे देंगे तो भैया वही बात है, कम हो जाएगा, बाकी कुछ नहीं है। एग्जाम्पल यहाँ पे दिया है फार्मर्स का।
फार्मर्स अपने जो लाइव स्टॉक है लाइव स्टॉक है गाय, भैंसे, ये सब जो रहती है ना, उनको वाइल्ड प्लांट और ये सब जो प्रोड्यूस है, उनको वो चराते हैं मतलब वो ग्रेजिंग के लिए। ग्रेजिंग यानी गाय घास चारा खाती है ना, वो ले जाते हैं। अब इससे क्या होगा? कैटल अब ये economic decision cattle owner market failure है, क्योंकि अब इन्होंने गाय को घास देने छोड़ तो दिया, अब गाय क्या करेगी? गाय थोड़ी ये सम, गाय को इतना समझता है कि, कि कौन सा घास खाना चाहिए कौन सा नहीं खाना चाहिए। वो तो जो जिसमें फ्रूट रहेगा वो भी खा जाएँगी नॉन फ्रूट रहेगा वो भी खा जाएँगी। इससे क्या होगा? सॉइल डिग्रेडेशन होगा डिप्लीशन होगा और साथ ही साथ डिस्ट्रक्शन भी हो सकता है सॉइल का जो टॉप सॉइल क्वालिटी डिस्ट्रक्शन हो सकता है। कभी भी बोलते हैं ना जो मतलब जो अच्छे खेत रहते हैं जिसमें अगर फ़सल खड़ी हो चुकी है उसमें कभी गाय वगैरह को नहीं छोड़ते खाना खिलाना। ऐसा होता है? नहीं होता है।
Sir yes sir.
तो अब इसके अंदर अगर ऐसा ऐसा हो गया, मान लो गाय चली गई, वो आदमी ने ध्यान नहीं दिया, वो फार्मर ने तो क्या होगा फिर ऐसे केस के अंदर? कुछ नहीं है एंटायर सोसाइटी का नुकसान होगा। अब गाय को मना तो नहीं कर सकते ना, गाय को उतना समझता है कॉमन सेंस समझ आ रही मेरी बात नहीं आ रही आपको?
Yes sir.
चलिए बच्चों, ये आपका हो गया, ये यूनिट पूरा कंप्लीट इसमें जो कुछ बचा था ये कंप्लीट हो गया, ठीक है? तो फ़र्स्ट यूनिट सेकंड यूनिट हम कंप्लीट कर चुके हैं। थर्ड यूनिट का कुछ पोर्शन में आप, कुछ पोर्शन पढ़ चुके हैं आप, कुछ पोर्शन में अभी आपको पढ़ाऊँगा दोस्तों। और उसके बाद कल लेक्चर और परसों लेक्चर आपको मिलेगा, उसके अंदर आपका कल सुबह एक मिलेगा, परसों एक मिलेगा, उसमें आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है बेटा? फिर हम लोग फ़र्स्ट चैप्टर जो स्टार्ट करेंगे, फ़र्स्ट चैप्टर पूरा हम लोग लाइव पढ़ेंगे, क्योंकि मेरा जो स्टूडियो है, मतलब जहाँ मैं रिकॉर्ड करके आपको देने वाला था, उसमें कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई, ठीक है ना? तो उस वजह से अब सिस्टम नया आने को टाइम लगेगा, तो इस वजह से फ़र्स्ट चैप्टर जो है लाइव ही आप लोगों को पढ़ाऊँगा। तो रोज का टाइम हम सुबह वही सात से नौ रख लेंगे हमारा, और उसके अंदर फ़र्स्ट चैप्टर हम लाइव पढ़ेंगे, सेकेंड होने के बाद हम फ़र्स्ट पे आ जाएँगे, ठीक है? चलिए तो आज हम आगे पढ़ते हैं थोड़ा। अब ये आपका यूनिट कंप्लीट हुआ दोस्तों। हाँ, अब मैं आपको बताता हूँ ये third unit, third unit start हो चुका था, उसके अंदर थर्ड यूनिट का नाम क्या है? गवर्नमेंट इंटरवेंशन। अब भैया गवर्नमेंट नहीं रहेंगी तो कोई कुछ करेगा नहीं, कोई मानेगा नहीं, कोई सुनेगा नहीं, इसलिए गवर्नमेंट का इंटरवीन करना बहुत जरूरी है। It is very important to inter for government to intervene to correct the market failure. Market अगर आप गवर्नमेंट इंटरवीन नहीं करेंगे तो एक्सटर्नलिटी इतनी बढ़ जाएँगी कि मार्केट फेल हो जाएगी, ठीक है ना। अब इसके अंदर ये दो चीजें तो ऑलरेडी डिस्कस हो चुकी थी, ये एक चीज थी जो एडिशनल हुआ है, other measure not at all relevant from exam point of view, कोई लेना देना नहीं है इसका एग्जाम से, लेकिन यहाँ पे दिया था मॉड्यूल में इसलिए मैंने डाला, ताकि मैंने आपको प्रॉमिस किया था बेटा आपके ये जो मैं बुक दे रहा हूँ उसके बाहर का कुछ नहीं आएगा, इसीलिए मैंने उसके अंदर डाल दिया। ये सारे रेगुलेशन यहाँ पे टोटल टेन रेगुलेशन और लिखे हुए हैं, Other measures to correct the market failure एक तो ये यहाँ पे दो ब्रॉड हेडिंग अपन ने देखी थी कंपटीशन और प्राइस बेस्ड इसके अलावा ये तीसरा भी है। अब इसके अंदर आपको पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं, हालाँकि ये कोई एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ़ व्यू से रेलेवेंट नहीं है, मैं एक बार पढ़ देता हूँ, आपको समझा देता हूँ। यानी यहाँ पे ये ये कदम उठाने से these these measures उठाने से these these major लेने से टेक करने से एक्सटर्नलिटी पे कंट्रोल आएगा या मार्केट फेलियर होने से बचेगा। जैसे एनर्जी और टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर के अंदर मोनोपोली को हटाओ कंपटीशन बढ़ाओ। कंपटीशन बढ़ाने से चीज़ें सस्ती होगी क्योंकि एनर्जी यानी पावर और टेलीकम्युनिकेशन सबको देना है। सोशली डिजायरेबल गुड्स है ये, बराबर है। मर्जर एक्विजिशन को कंट्रोल करिए, अगर मार्केट डोमिनेशन की बात होती है तो। कार्टेल हटाइए, प्रॉफिट रेट ऑफ़ रिटर्न के लिए रेगुलेशन लाइए, प्राइस कैपिंग वगैरह करिए, है ना। Performance standard, patronage to consumer association, patronage मतलब उनको फ़ायदा देना, फाइनेंशियल मदद देना, उसको पेट्रोनेज का मतलब होता है। टफ इन्वेस्टिगेशन, कार्टेलिज्म, कार्टेलिज्म का मतलब क्या होता है? जैसे सीमेंट कंपनीज़ का कार्टेल बना, कार्टेल मतलब यूनियन बना लेते हैं कि तुम भी इससे कम में मत बेचो, हम भी इससे कम में मनी बेचेंगे, तो ये सब वो लोग कार्टेल बना लेते हैं, ठीक है। मोनोपोली, मोनोप्सोनी पावर, मोनोप्सोनी आपने फाउंडेशन में पढ़ा होगा, याद होगा आपको। जैसे मोनोपोली होता है वैसे मोनोप्सोनी भी होता है। पावर ऑफ़ फर्म्स, उसको भी कम करना पड़ता है। एक आपका reduction in import control, import control का जो इंपोर्ट पे कंट्रोल लगा है उस पर रिडक्शन करना, क्योंकि क्या होता है अगर इंपोर्ट खोलेंगे नहीं, इंपोर्ट अगर खोलते नहीं है तो कंट्री में शॉर्टेज हो जाती है। सबसे बड़ा कारण है शॉर्टेज होने का, तो इसलिए इंपोर्ट खोलना पड़ता है। और नेशनलिज्म यानी देशभक्ति वगैरह वगैरह, ये सारे तरीके। देशभक्ति में यानी क्या आ गया पता है क्या? जैसे पानी बचाओ बोलते हैं ना, पानी बचाओ, लड़का लड़की को पढ़ाओ, एजुकेशन, सर्व शिक्षा अभियान, तंबाकू छोड़ो, ये सब सुने नहीं आपने? नेशनलिज्म, देशभक्ति टाइप्स है ना, इस टाइप की चीजें इसके अंदर आ जाती, ठीक है। अदर मेजर्स, अब ये आप लोगों के बुक के अंदर नहीं था, क्यों, सही है ना? अब मैं आपको एक और चीज आज पढ़ाऊँगा, और वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। ये देखिए, ये तो आप पढ़ चुके हो, ये ग्राफ आप पढ़ चुके हो, अरे हाँ कि ना?
Yes sir.
अब आपको मैं पढ़ाऊँगा ये वाली चीज, ये देखिए, यहाँ तक आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, ये एक नई चीज है, ये मैं आप लोगों को पढ़ाता हूँ। और इसके बाद टोटल मैं आप लोगों को तीन चीजें और पढ़ाऊँगा और फिर हमारा लेक्चर एंड हो जाएगा। तो सिक्स थर्टी तक we will complete. अभी तक दो तरह के ग्राफ पढ़े थे आपने, दो कौन से तरह के सर? एक था एक्सटर्नलिटी का विदाउट गवर्नमेंट इंटरवेंशन, दूसरा था गवर्नमेंट के आने के बाद क्या होता है। अरे हाँ कि ना, ये बताइए, यही दो पढ़े थे।
Yes sir.
बहुत बढ़िया। लेकिन अभी तक आपने नेगेटिव देखी थी कि पॉजिटिव देखी थी, ये बताइए।
नेगेटिव।
Negative.
वो पोल्यूशन वोल्यूशन देखा था आपने तो, है ना? अब आज हम अभी जो टॉपिक आपको पढ़ाऊँगा उसमें हम पढ़ेंगे फ्रेंड्स पॉजिटिव एक्सटर्नलिटी क्या बराबर है? पॉजिटिव से क्या फ़ायदा और क्या नुकसान? नुकसान तो काय का फ़ायदा ज़्यादा रहता है, ठीक है ना? Now we shall look into cases of positive externality. आप लोगों के मन में होगा सर नेगेटिव तो बता दिए, पॉजिटिव का क्या? अब पॉजिटिव की बातें करेंगे और मैं आपको तीन चार चीजें आज लिखाऊँगा। मतलब जैसे बोलते हैं ना, कोई पूरी चीज पढ़ते तो उसका सार लिखते हैं, भगवत गीता पढ़ते तो उसका सार रहता ना, सार, सार समझता आपको? उसका मतलब
हाँ
Yes sir.
Last conclusion, conclusion. तो मैं ये चीज का आपको कंक्लूजन लिखाने वाला हूँ जो आपको कहीं पूरे इंडिया की कोई किताब में देखने नहीं मिलेगी, मेरा बनाया हुआ कंक्लूजन, और बहुत हेल्प मिलेंगी आपको कंक्लूजन। वो कंक्लूजन के बाद आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे, ठीक है ना? कंक्लूजन के बाद आपके सारे डाउट क्लियर होंगे। बेटा एक बार सेशन और ज्वाइन करना पड़ेगा, एक्चुअली, आईडी अवेलेबल नहीं था, अभी नौ मिनट और है, नौ मिनट बाद ये सेशन अपने आप आउट हो जाएगा, फिर से मैं एक लॉगिन आईडी पासवर्ड भेजूँगा, आप लोगों को फिर से ज्वाइन करना है, ठीक है ना? तो नौ मिनट की बात है, नौ मिनट तब तक ये पढ़ लेते हैं, ठीक है? पॉजिटिव, अब मैं बात कर रहा हूँ बेटा पॉजिटिव एक्सटर्नलिटी की, ठीक है ना, ध्यान देना। अब पॉजिटिव कंजम्पशन या production externality occurs when consumption या production of a good or positive benefits to third party. Positive externality बताऊँ क्या होता है? आपने अपने घर के सामने पेड़ उगा दिए, पॉजिटिव एक्सटर्नलिटी थर्ड पार्टी को। आपने हॉस्पिटल बनाया, एजुकेशन इंस्टीट्यूट बनाया। याद है ये एक्सटर्नलिटी पॉजिटिव नेगेटिव पढ़े थे इसी चैप्टर में, भूल गए क्या?
हाँ सर।
ये इसके पहले भी एक पूरा आपको मस्त बढ़िया ये, ये देखो, ये, ये, ये सब इस एग्जाम्पल के साथ एकदम अच्छे तरीके से यहाँ पे डाल के दिया था, है ना?
Yes sir.
तो वैसी ही चीज यहाँ पे अब हम पढ़ेंगे, उसी के बारे में मैं आपको बताऊँगा। एग्जाम्पल वगैरह सब आप लोगों को ऑलरेडी पता है, तो उस पर मैं ज्यादा जोर नहीं दूँगा। यहाँ पे एक थोड़ा पगलापना किया है इन्होंने, जैसे हम marginal, sorry marginal social benefit लिखते थे, मार्जिनल प्राइवेट बेनिफिट लिखते थे, तो इसने सिर्फ एक पागलपन किया है, ये एस को इधर ले गया और एम को इधर ले गया, यानी S M B social marginal benefit या प्राइवेट मार्जिनल बेनिफिट, ऐसा लिखा है इसने। तो दोनों का मतलब एक ही है, आपको जो समझना है समझो, ठीक है? समझ रहे मेरी बात?
यार।
अब एक सोच के जवाब देना, कॉमन सेंस से, मान मैंने अभी कुछ पढ़ाया ही नहीं, ऐसा समझो।
Yes sir.
अगर मैं बात करूँ पॉजिटिव कंजम्पशन एक्सटर्नलिटी की, positive consumption externality, example Covid चालू है, वैक्सीनेशन चालू है, वैक्सीन कंज्यूम करना ये पॉजिटिव एक्सटर्नलिटी है कि नेगेटिव?
पॉजिटिव
हाँ sir positive
Obviously sir positive ठीक है। मेरे सवाल का जवाब दीजिए। मैं एक रिलेशन बना रहा हूँ। क्या रिलेशन सर? मैं बनाता हूँ marginal social cost marginal social benefit. Covid vaccine consumption से इन दोनों के बीच क्या रिलेशन है? कौन सा ज़्यादा, कौन सा कम?
बेनिफिट ज़्यादा है cost
बेनिफिट ज्यादा
Obviously sir benefit social cost कम है सोशल बेनिफिट ज़्यादा है। बराबर है? और अगर मैं बात करूँ मार्जिनल प्राइवेट कॉस्ट लिखता हूँ, रुको एक सेकंड। हाँ इस हिसाब तो भी ये सिचुएशन सही है क्या, ये बताओ। नहीं नहीं
हाँ sir
yes sir.
नहीं सॉरी Cost अच्छा एक चीज़ बेनिफिट बेनिफिट ले रहे हैं ना मार्जिनल प्राइवेट बेनिफिट चलिए, अब बताइए, ये सही है?
हाँ
हाँ सर, बिल्कुल सही है। प्राइवेट वाले के बेनिफिट से सोशल बेनिफिट ज़्यादा प्राइवेट यानी मान लो कोविशील्ड एस्ट्राजेनेका हमारे ये बना रहे हैं ना, कोविशील्ड वैक्सीन जो बना रहे हैं, कौन, क्या नाम है उसका, शहजाद पूना वाला, सीरम इंस्टीट्यूट सीरम इंस्टीट्यूट वाले बना रहे हैं, उनको तो बेनिफिट हो ही रहा है, पैसा कमा रहे हैं नो डाउट लेकिन मुझे बताओ उनके पैसा कमाने से ज़्यादा ज़रूरी सोसाइटी का बेनिफिट है कि नहीं? कॉमन सेंस से बताइए, कोविड वैक्सीन के कारण।
sir Yes, sir.
Yes sir
बिल्कुल है। ये क्या कंज्यूम कर रहे हैं? एक कोई तो भी चीज़ कंज्यूम कर रहे हैं, वो चीज़ का नाम है vaccine. Vaccine consumption, positive consumption, positive चीज़ कंजम्पशन करने से पॉजिटिव कंजम्पशन एक्सटर्नलिटी जनरेट हो रही है और उस पॉजिटिव कंजम्पशन एक्सटर्नलिटी में social benefit is more than private benefit. मेरी बात समझ आई कि नहीं आई, बताइए।
Yes sir.
yes sir
Yes sir, बिल्कुल समझ में। अरे हाँ, मैं जो आपको वीडियो दे रहा आपको समझ में तो आ रहे ना आप लोगों को, नहीं तो बस मैं देते जा रहा, आप कुछ बोल नहीं रहे, ऐसा तो नहीं है ना?
यस सर समझ रहे।
Yes sir.
बस, नहीं तो बता देना बेटा। अवंती का आयुष्य तो पूछने की ज़रूरत नहीं है, पूर्वी और निकिता बस आप लोगों से सवाल है, वो तो मेरे को जानते हैं, वो तो मैं कैसा भी पढ़ो कोई प्रॉब्लम नहीं।
यस सर समझ रहे।
बस ठीक है तब तक, क्योंकि नया तरह का ECONOMICS है, बड़ा मजा आएगा, ठीक है ना। हाँ तो अभी मैं कुछ बता रहा था, ठीक है। अच्छा अब मुझे एक बात बताओ, ये तो आपको मैंने बता दिया, ये यानी ये बता दिया, ये पहली चीज। अभी हम पढ़ क्या रहे हैं पता है आपको? हम पढ़ रहे हैं पॉजिटिव कंजम्पशन एक्सटर्नलिटी के बारे में, ठीक है ना। लिख देता हूं मैं यहाँ पे पॉजिटिव कंजम्पशन एक्सटर्नलिटी के बारे में मैं आपको पढ़ा रहा हूँ बेटा, है ना। तो इसमें एक चीज तो देखी, प्राइवेट बेनिफिट कम है, सोशल बेनिफिट ज्यादा है। थोड़ा कॉस्ट के बारे में बात करूं? हाँ सर कर लो। अगर मुझे बताओ, अब यही पॉजिटिव, यही कंजम्पशन हो गया, अरे लेकिन किसी को तो बनाना पड़ेगा ना वैक्सीन, सीरम इंस्टीट्यूट कोविशील्ड वाला इमेजिन करो, बनाया उसने, ठीक है? प्रोडक्शन एक्सटर्नलिटी मुझे बताओ इसके प्रोडक्शन में पॉजिटिव एक्सटर्नलिटी की नेगेटिव ऑब्वियसली सर पॉजिटिव अच्छी चीज़ बना रहा है बेचारा। अरे हाँ ना, अच्छी चीज़ बना रहा है।
हाँ सर।
Yes sir.
मुझे बताओ मार्जिनल सोशल कॉस्ट ज़्यादा होंगी कि प्राइवेट कॉस्ट ज़्यादा होंगी?
प्राइवेट कॉस्ट
कैसे? अरे फ्री में दे रहे ना सोसाइटी को आप। दे रहे कि नहीं दे रहे बताओ।
Yes
society को
हाँ sir.
sir.
Cost कितनी लग रही? ज़ीरो। प्राइवेट को कॉस्ट कितनी लग रही? डेढ़ सौ रुपए। डेढ़ सौ में दे रही है Serum Institute Government of India को। समझ रहे हैं? नहीं समझे। देखो ना, सही है ना? Sir so positive consumption externality है। प्राइवेट बेनिफिट कम है, सोसाइटी को ज़्यादा बेनिफिट है, ठीक है। लेकिन ऐसे जो सोशली डिजायरेबल गुड्स में होता ये है, कभी भी सोसाइटी को कॉस्ट कम लगती है, प्राइवेट को कॉस्ट ज़्यादा लगती है। लगती है कि नहीं लगती है? अब कॉमन सेंस बताओ ना, प्राइवेट को अगर कॉस्ट ज़्यादा लगे तो प्राइवेट वाले बनाना चाहेंगे क्या?
नहीं सर।
No sir.
ना ना, नहीं बनाएँगे, उनकी इच्छा नहीं होगी। इच्छा नहीं होगी तो गवर्नमेंट को इंटरवीन करके बनवाना पड़ेगा। हाँ कि ना?
Yes sir.
अब मुझे हाँ तो कुछ बोल रहा नहीं। अब गवर्नमेंट अगर इंटरवीन करके बनाना चाहेंगी तो गवर्नमेंट को उनको फ़ायदा देना पड़ेगा कि नुकसान पहुंचाना पड़ेगा?
फायदा लेना पड़ेगा।
और गवर्नमेंट अगर फ़ायदा देती है देती है I repeat उस वर्ड को क्या बोलते हैं? देना। गवर्नमेंट कुछ दे रही है कम ऑन क्या कहेंगे उस वर्ड को?
Expenditure
expend Government expenditure को दूसरा नाम आयुष सब्सिडी होता है।
Subsidy.
गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है। और गवर्नमेंट जब लेती है तो पोल्यूशन टैक्स नाम से लेती थी, याद है अपन ने पिछले एग्जांपल में देख चुके हैं। अब यहाँ देने की बारी है तो गवर्नमेंट इसको बढ़ावा देने के लिए सब्सिडी देंगी। मेरी बात समझ में आई बच्चों?
yes sir.
Yes sir.
बस, इसी के इर्द गिर्द हमारा टॉपिक है। इमेजिन कर लो कोविड वैक्सीन, हमारा हॉट टॉपिक है बिल्कुल आजकल कंट्री का, है ना? इमेजिन कर लो और उसके ज़रिए मैं आपको दो ग्राफ समझाऊँगा, ठीक है? ये सब, ये जो लिखा है ये आप लोगों के लिए है, ये आ, ये यहाँ से, ये पढ़ना आप लोगों को पढ़ना है, आप पढ़ सकते हो इतना। ये दोनों ग्राफ का एक्सप्लेनेशन है। ग्राफ तो मैं आपको बिना पढ़े ही एक्सप्लेन कर दूँगा, ठीक है ना? पढ़ने की ज़रूरत मुझे नहीं पड़ती। चलिए थोड़ा सा देखते हैं। ये ये लेकिन इतना पार्ट पढ़ लेते हैं एक बार, आपको पढ़ा देता हूँ, बाकी पढ़ने की आवश्यकता नहीं, ग्राफ समझने की आवश्यकता है। और आप इसको पढ़ोगे तो आपको पूरा ग्राफ ये आपके समझने के लिए डाला, ये जो इतना पोर्शन डाला है ना, ताकि आप जब रिवीजन करो तो आपको ग्राफ के साथ भैया अगर ग्राफ समझ नहीं आ रहा तो यहाँ लिखा है कि भैया ऐसे ऐसे ये ये पॉइंट्स आए, ठीक है ना बेटा? देखते हैं।
Research and development, production of education, health care, similar merit goods fall under this. Merit goods, ऐसे गुड्स जिसको कंज्यूम करने से फ़ायदा मिलता है सोसाइटी को ज़्यादा, प्राइवेट को कम। आई बात समझ में? इंटरसेक्शन मार्जिनल सोशल कॉस्ट और सोशल वैल्यू कर्व यानी मार्जिनल सोशल बेनिफिट कर्व, ठीक है? ये एक और नया नाम ज़बरदस्ती दे दिया, आपको ध्यान ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं, अपन अपने चार नाम पे चलो। Marginal social benefit curve, marginal social cost curve, ये दोनों का इक्वल अगर आ गया, इक्विलिब्रियम आ गया, तो वो ऑप्टिमल आउटपुट हुआ कि नहीं हुआ? यानी जितना सोसाइटी को बेनिफिट मिल रहा है बराबर उतनी ही कॉस्ट लग रही है, तो वो बेनिफिट इक्विलिब्रियम हुआ कि नहीं हुआ, सोशली डिजायरेबल हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
Yes sir.
बिल्कुल हुआ, ठीक है। लेकिन क्या है, प्राइवेट वालों को ये बात हजम नहीं हुई। प्राइवेट वाले तो अरे यार नहीं ना, पैसे नहीं मिल रहे यार। अच्छा, प्राइवेट हॉस्पिटल को भी मजा नहीं आ रहा, गवर्नमेंट ने रेट पे रिस्ट्रिक्शन लगा दिए। देखो ना, सिर्फ़ डेढ़ सौ रुपए ऊपर लेने का बोला है मोदी जी ने, उनको मजा नहीं आ रहा, ठीक है ना। तो वो उतना भाव नहीं देना चाहेंगे, हाँ ठीक है दे रहे तो दो, नहीं तो ठीक है, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। अंडर कंजम्पशन, अब मुझे बताओ ये चीजें अगर अंडर प्रोड्यूस हुई या अंडर कंज्यूम हुई, अंडर यानी कम, तो सोसाइटी के लिए अच्छा रहेगा क्या? बिल्कुल।